प्रेंट वेलकम तु पाइट पॉइंट फ्रेंट जी ट्वेंटी की बैठक चल रही है देली के अंदर और इसके सहत कुछ चोटियां पड़ गई है यहां पर देली के अंदर चलिए अधिज आँद आएट जो पास पर इसके साइट पॉऑ वड़ी ते अधिया और तो चलिए प्रेंट सेजन के बाइड है तो पॉट सेजन के जो कि लोगों को इस सीजर में बहुत पसंद आई यह अजन्ता के पेपर पे है और इसकी बनावट है और जो इसमें कमांड ठटे और जोरी पत्ते का जो काम हुआ हुआ है आप देख सकते हैं पतन को यह पतंग रजा की हमारे पास जिस रेट में थी उससे कंपेरिटिवली अगर हम बात करें तो बहुत ही बढ़िया पतंग थी बारा रुपे पचास पैसे जाड़े बारा सो रुपे की सो यह रेट था इस पतंग का और इसके अंदर जो मैं दिखाना चाहता हूँ मैं कई बार इसकी जच कर चुका हूँ उडाके भी देख चुका हूँ तो पतंग एक नंबर है आप देख सकते हैं इसकी कमानिया बड़ी लोजदार है और चोटे पेशों के लिए चार सो पांसो गर्स तक भी पतंग आराम से रड़ जाएगी कमान ठड़े ठिके हुए हैं और मुलादाबाद के पतंग के रेट के इसाफ शेकर देखा जाए तो यह पतंग बढ़िया रही इसकी दन काफी सेल आउट की आमनेंस है तो इसके बार में आपको दिखाना चाहत हूँ इसके जो कलर कॉमिनेशन से यह ब्लैक कलर के अंदर तूतिया कलर की पत्ते लगे अबी भी और बारा तो पचास रुपे का इसका सौल लेने का रेट अगर कोई कम लेता है तो फिर तेरा रुपे का नीट है तो यह पतंग चलिए आप देख सकते हैं इसके कमान थंटे को अगर हम गौर से देखें तो यह औरिजनल सिकाईयां औरिजनल कमानी की सिकाईयां चलाईयां हुई हुई है पतंग की कमानिया बहुत ही बढ़िया और खेड़े बहुत ही लोचदार लगा रखे हैं पतंग 100 में से एप्रॉक्स 95% पतंग यह बहुत ही बढ़िया थी और सीजन में लोगों ने इसको बहुत पसंद की हमने बहुत सेल आउट किया इसे यह पत कैजल बरेली की पतंग है आप इसके कमान ठेट देखिए और इसके पत्ते पे जो काम हुआ हुआ है आप पत्ते देखिए इसके पत्ते पे सभी पत्ते बड़े ही कलरफूल और डिजाइनर थे पतंग यह अजनता पर है और अगर हम इसकी क्वालिटी की बात करें तो कोई इसके पतंग नहीं है क्वालिटी में यह लोचदा खटे लगे हैं कमानिया देखिए आप बड़ी लोचदार लगी है जो की पतंग जो है ना इतनी भी लोचदार होगी वह आपको कभी भी आसमान में ठकाएगी ने वह आपके इशारे पे चलेगी और यह छिल छिल के इतन कि पतंगा ने आपको दिखा दी है एक रजदा मुरादाबाद एक फैजल बरेली यह 13 रुपे की पतंग थी हमारे पास में अभी भी अगर किसी को चाहिए तो चलिए इसके बाद एक पतंग के हम बात करते हैं भले यह पतंग खटीमा के पेपर पे थी पर पतंग बहुत अ तो इसके एक हम बढ़ ऑने रहिं तो चलिए मुरादाबाद की पतंग खाहिए बहूने के आपके पतंगत कि बहुत बढ़ यह कालर डिजाइनस दिखिये तो इसम तो चलिए नौद के बले के लाक हैं है ब्लू कलर की चक्पें हैं ब्लू कलर न कणर की चपें और अगर हम बात करें तो यह ब्लू कलर के अंदर यह ब्लैक कलर का पत्ता है कमांड हटे आप देख सकते हैं यह यह वाइट तोकिये हैं और यह ब्लू कलर की मांग हैं ब्लैक में ब्लैक प्लेंज हैं और यह ब्राउन कलर की मांदर पतंगे हैं तो यह पतंगे हमारे पास अभी भी एविलेबल हैं, अगर किसी को चाहिए तो मिल सकती हैं, आप देखें हैं यह पतंगे, और अगर थटों की बात करें, लोजदा थटे हैं, सिकाईयां सब पर बहुत बढ़िया हुई है, खटीमा का कागज है, तो यह पतंग का रेट भी हम तो मुरादबाद की पतंगे मैंने अब भी दिखाई हैं आपको यह और चलिए इसके बाद अगर हम बात करें तो इमरान फैंसी, इसको इंट्रोड़क्शन की ज़र्फ नहीं है, यह भी हमारे पास अभी भी आइविलेबल है, इसको मैंने पहले भी व्लॉक्स में अपने इमरान फैंसी, डबल चिली कमाने है, ब्लू कलर के अंदर यह वाइट कलर का पत्ता है, ब्लू कलर के अंदर यह रेड कलर का चप है, ब्लैक प्लेम है वाइट कलर का, यह ब्लू कलर का इसमें तोकिया है, यह औरिंज कलर का ब्लू में चप है, यह ब्लू कलर के अंदर फिर और रुपे का पतंग है डबल चली कमान में अगर किसी को भी चाहिए चाहिए को इंफ्रमेशन चाहिए या पुछेजिंग के रिगार्डिंग हमारे से कोई अगर इंक्वारी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में आकर भी कर सकते हैं चाहिए निक्वारा नियुकर लगा तो चलिए, ये पतंग जो है, ये फैज मुहम्मद फैज का पतंग था जो की हमारे पास में मन्जूली आई वी थी, 60 डिजाइन्स थे उसमें, एप्रॉक 60 पतंगे अलग-लग मैं दे सकता था अगर कोई 60 पतंगे लेता है तो बहुत प्यार मिला, बहुत अच्छी पतंगे थ अपतार थी, वो भी लोगों को बहुत पसंद आई, कमाने और ठटे भी बहुत बढ़िया लगे थे, तो इसके तहब ये लास्ट में हमारे पास कुछ उनकी अद्मियां भी आई थी, आप देख सकते हैं, इसके कलर डिजाइन्स और बनावट और दोरी पते का काम भी बहु और इसके अंगर मैं अगर कलर डिजाइन्स की बात करूँ तो ये दिखिए, वाइट कलर के तुकी हैं ब्लैक में, ये चपे हैं ब्लू कलर की वाइट में, ये कुछ अखिया पतन ये थी, मतलब डिजाइन्स दिये तो उन्होंने इसमें भी हमारे को, और ये बोले हैं, ये और फरुखाबाद की पतन में आपको दे सकता हूँ, और बागी जो है हमारे पास में रजा पतन जो है, वो साड़े बारा रुपे आज दे दूँआ, लेकिन अगर सो लेगा कोई तो, अगर रिक्वार्मेंट्स हो की हैं तो आप साड़े बारा रुपे, अजरवाई तेरा रुपे और बुधर और फैदल बरीली जो पतन है, यह अमारे पास तेरा रुपे लिए तो फ्रेंट्स, आज का व्लॉग आपको कैसा लगा, इन पतन्गों की क्वालिटी आपको कैसी लगी, यह मेरे को आके कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, और लाइक कर सकते हैं, अगर बहुत सा ही मंजूली काइट्स हैं, अच्छे कारिगर्गी हैं और बनावट भी बहुत अच्छी है, दिली से बाहर भी बहुत बहुत लोगों ने इन पतन्गों को मंगवाया है मुझसे, सभी को, अधी को, मंजूली को, पौनी को, और they are all happy, तो मेरे को सपोर्ट करते रह हैं, और ताकि मैं आपके लिए अपनी पूरी सर्विसेज दे सकूँ और आपके लिए अच्छा स्टॉक मैनेज कर सकूँ, माझे के भी कुछ स्टॉक साने वाले हैं, कमिंग सीजन की, अच्छे से त्यारी करेंगे, और अच्छे व्लॉग्स भी आपके लिए बनाता रहू और अपना सपोर्ट देते रहें, प्यार देते रहें, थैंक्यू सूर।